उत्तर प्रदेश चुनाव का मुख्य मुद्दा लगभग लगभग तय होता जा रहा है। चुनाव में तो अभी वक्त है वोट पड़ने में, फरवरी के अंत में या मार्च के महीने में कहीं वोट पड़ेगा ऐसी संभावना है, लेकिन प्रचार का मुख्य मुद्दा क्या होगा उसके कुछ कुछ शक्ल उभरती जा रही है उत्तर प्रदेश के मानचित्र पर। कल प्रदेश के मुख्यमंत्री और भाजपा के फायर ब्रांड नेता योगी आदित्यनाथ ने कहा था कि ये चुनाव जिन्नावादियों और राष्ट्रवादियों के बीच चुनाव होगा। यहां से एक टोन सेट हुई चुनाव की। आज भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा ने कहा कि ये चुनाव गांधीवादी और जिन्नावादियों के बीच, यानी जिन्ना तो स्थायी एक बिंदु है, उससे पहले आप राष्ट्रवाद रख दीजिए या गांधीवाद रख दीजिए। एक दूसरा, इस कलर को और गहरा करने की कोशिश समानांतर जारी है, और वो कोशिश मालूम कौन कर रहा है? वो कोशिश कर रहे हैं हैदराबाद से उत्तर प्रदेश आए असदुद्दीन ओवैसी साहब। क्या होगा नहीं होगा वो तो भविष्य के गर्भ में है, लेकिन ओवैसी ने ये ऐलान कर दिया कि अगर नागरिकता कानून वापस नहीं लिया गया तो हम उत्तर प्रदेश की सड़कों को शाहीन बाग बना देंगे। ओवैसी का इतना बोलना भर था, इसी की जरूरत थी भाजपा को। वो है ना कि एक गाना था जिसका मुझे था इंतजार वो घड़ी आ गई, तो भारतीय जनता पार्टी के लिए तो वैसी स्थिति हो गई <laughs> ओवैसी के बोलने पर। उसका तत्काल उत्तर आ गया। मुख्यमंत्री जी ने कहा कि चचा जान और अब्बा जान बोलने वाले समझ लें, उत्तर प्रदेश में माहौल खराब करने की कोशिश की तो सख्ती से निपटेंगे। यानी सारी धाराएं, जैसे सारी नदियां अंततः समुद्र की ओर जाती हैं, वैसे आप देखिए उत्तर प्रदेश के राजनीतिक मंच पर जितनी भी कोशिशें हो रही हैं चुनाव के मद्देनजर, उन सब का शेड एक सा ही है और वो तस्वीर हल्की हल्की उभर रही है कि उत्तर प्रदेश का चुनाव आप उसको राष्ट्रवाद बनाम जिन्नाबाद कह लीजिए, आप आ, सबका साथ सबका विकास और वर्सेस तुष्टीकरण नाम दे दीजिए, आप उसको बहुसंख्यक वर्सेस अल्पसंख्यक नाम दे दीजिए, जो नाम आपको अच्छा लगे। ये वैसे मसला है जैसा मसला जाति सम्मेलन जब पार्टियां करती हैं तो ब्राह्मण सम्मेलन ये बोर्ड पर नहीं लिखती हैं, एक छद्म आवरण दे देती हैं, कहती प्रबुद्ध सम्मेलन, लेकिन बेसिकली वो होता ब्राह्मण सम्मेलन है। जब पिछड़ों के सम्मेलन करती हैं तो लिख देती है सामाजिक न्याय सम्मेलन, लेकिन वो होता है पिछड़े किसी एक जाति का सम्मेलन। वैसा ही इसमें होगा, नाम आप कुछ भी दें लेकिन चुनाव का रंग मुझे लगता है वैसा ही होगा।